नमस्कार बागवान भाइयों। तो आज का जो मेरा टॉपिक है बागवान भाइयों, ये एक, ये सोचिए आपकी इस टाइम बहुत ही ज़रूरी टाइम है कि जैसे आप जितने भी बागवान भाई है, आप सबको ही पता होगा, इस बार स्नोफॉल भी बहुत अच्छा हुआ, बारिशें भी अच्छी हुई, बट लगभग अब महीना होने वाला है कि कहीं पे भी बारिशें नहीं हो रही है, चाहे आप पूरे हिमाचल में आप देख सकते हो, चाहे हमारा कुल्लू मनाली हो, चाहे कहीं भी हो। तो इससे क्या हो रहा है कि जैसे हम हमने जो इस बार जो हमने प्लांट लगाए हुए थे, जो हम जितने भी बागवान भाई है तो जिन्होंने भी इस साल न्यू प्लांटेशन की हुई है तो तो आप देख सकते हो कि इस टाइम काफ़ी ज़्यादा जो हमारे चलो जो तो हमारे दो साल पुराने या तीन साल पुराने, चार साल पुराने प्लांट है, उनमें तो उतना फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि इस बार स्नोफॉल भी और बारिश अच्छी हुई है। बट जो हमने न्यू प्लांटेशन की हुई है, उसमें आप देख सकते हो कि लगभग महीना होने वाला है और कोई बारिश नहीं पड़ रही है। और अगर आने वाले ऐसे ही आठ दस दिन बारिश ना हो तो हमारे जो भी हमने न्यू प्लांटेशन की हुई है तो उसको, उसमें उसके सूखने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। तो इसके लिए बागवान भाइयों, आपको इसी टाइम अभी देखिए, मैं तो देखिए लगभग मेरे को आज टू डेज़ हो गए हैं, दो दिन हो गए हैं तो दो दिन से मैं जहाँ भी मैंने न्यू प्लांटेशन की हुई है तो वहाँ पे मैं हर ऑर्चर्ड में पानी दे रहा हूँ। और आप सभी बागवान भाइयों को पता है कि जो हमारा हिमाचल है, हिमाचल में लगभग सेवेंटी, सिक्सटी, सेवेंटी परसेंट लोग ऐसे हैं जिनके पास ज़मीन पैचेज में है, कहीं पे एक बीघा, दो बीघा, तीन बीघा तो लगभग थर्टी फोर्टी परसेंट लोग ही ऐसे हैं जिनके पास लैंड होल्डिंग एक जगह पे ही काफ़ी ज़्यादा है। बाकी मैक्सिमम जितने भी लोग हैं तो क्योंकि बागवान भाई मैं तो सिर्फ अपना ही जो मेरी प्रैक्टिस है और जो मेरा एक्सपीरियंस है और जो भी चीज़ मैं करता हूँ, मैं यही कोशिश करता हूँ कि अपनी हंड्रेड परसेंट जो भी चीज़ें कर रहा हूँ अपने ऑर्चर्ड में, हर चीज़ आपसे शेयर करूँ। तो बागवान भाइयों, मेरे खुद के पास हर जगह एक बीघा, दो बीघा, हर मतलब काफ़ी जगह छोटे छोटे ऑर्चर्ड है। तो उसके तो अगर जिन बागवान भाई के पास चलो लैंड होल्डिंग एक या दो जगह जगह बड़ी बड़ी है तो वो तो चलो अपना चाहे रेन गन हो, चाहे आपका स्प्रिंकल सिस्टम हो, चाहे आपका ड्रिप सिस्टम हो, तो आप अपने न्यू प्लांट में कैसे भी पानी दे सकते हैं, तो वहाँ तो पॉसिबल है। बट जो जिन बागवान भाइयों के पास, जैसे हमारे पास अलग अलग जगह टुकड़ों में ज़मीनें हैं, तो मुझे ये लगता है कि सिक्सटी सेवेंटी परसेंट बागवान भाई हिमाचल में ऐसे हैं जिनके पास पैचेज में ज़मीन है, तो वहाँ पे कई चीज़ें पॉसिबल नहीं है। तो उसके लिए बागवान भाइयों आपको खुद सोचना पड़ेगा। मैं आपको हर वीडियोस में यही बताता हूँ कि हमें अपनी बागवानी के लिए खुद अपने ऑर्चर्ड में जो भी चीज़ें हैं उससे डील करनी पड़ेगी कि हम उसको कैसे इजी और बेस्ट तरीके से उसको हैंडल करें। तो आप देख सकते हो कि ये मैंने इस बार, इस साल यहाँ पे मैंने जो मेरी प्लांटेशन है, ये आपका एच पे मैं यहाँ पे वर्क कर रहा हूँ। यहाँ पे मेरा प्लांट टू प्लांट जो डिस्टेंस है वो फाइव फीट है और जो रो टू रो डिस्टेंस है वो आपका टेन फीट के आसपास है। तो मेरी मैक्सिमम हर जगह हमारी यही है eight to ten feet row to row और प्लांट टू प्लांट फोर से फाइव फीट। तो बागवान भाइयों, आप देख सकते हो कि हम लगभग ये सोचे कि सेवन टू एट ईयर मतलब लगभग आठ नौ साल हो गए हमें, हम अपनी ज़मीनों में तौलिया नहीं बनाते हैं तो और हम अपनी ज़मीनों खुदाई नहीं करते। तो आप देख सकते हो कि हमारी ज़मीन में काफ़ी लगभग हाफ से वन वन फीट के आसपास घास हो चुका है, तो इससे मॉइस्चर बना रहता है। जैसे इस साल की कंडीशन आप देख सकते हो कि महीना होने वाला और बारिशें नहीं पड़ रही है, तो जो न्यू हमने प्लांटेशन की है तो इसके लिए तो इसके सूखने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं। तो बागवान भाइयों, आपको ध्यान देना पड़ेगा, इस टाइम बहुत ज़रूरी वक्त है। अगर आप अगर ये सोचिए अगर आठ दस दिन अगर और बारिशें नहीं होती है तो इन प्लांट के सूखने के चांसेस बहुत बढ़ जाएँगे। तो आप देख सकते हो बागवान भाइयों कि जैसे जो मेरा, मैं आपसे हर एक जितनी भी छोटी छोटी बातें, हर बातें जो भी मेरी प्रैक्टिस है सारी शेयर करता हूँ। तो मैंने ये देखिए, ये आपका मार्केट में आपको 200 से लेकर 600 के बीच में ये मिलते हैं। तो इससे आप अपने ऑर्चर्ड में इस आ, आ, पानी दे सकते हो आजकल। तो आजकल बहुत ज़रूरी टाइम है। अगर इस टाइम अगर हम अपने जहाँ पे भी हमने न्यू प्लांटेशन की है वहाँ अगर हम पानी ना दे तो हमारे जितने भी पौधे हैं इसके सूखने के चांसेस बहुत बढ़ जाएँगे। तो इससे हमें बागवान भाइयों दो चीज़ों का नुकसान होगा। एक तो आप आ, खुद देख सकते हो कि सबसे बड़ा नुकसान जो हमने प्लांट जो हमने खरीदा है उसका नुकसान, और जो सेकंड लॉस है हमारा, तो सेकंड लॉस हमें होगा साल का। सबसे बड़ा लॉस तो ईयर का है कि आप एक साल आप लेट लेट हो जाओगे, तो नेक्स्ट ईयर फिर हमें प्लांट लेना पड़ेगा, फिर उसके लिए वही ट्रीटमेंट करनी पड़ेगी। तो इसीलिए बागवान भाइयों इस टाइम अब देखिए मुझे लगभग टू डेज हो गया, तो मैंने दो दिनों में जितने भी मेरे ऑर्चर्ड है सब जगह इसी तरह मैं पानी दे रहा हूँ। तो बागवान भाइयों आपको अपने ऑर्चर्ड में खुद देखना होगा कि कहाँ पे किस चीज़ की ज़रूरत है। तो इस टाइम आप जितना भी हो सके बागवान भाइयों, जहाँ पे भी आपको लगता है कि मैंने न्यू प्लांटेशन की है तो महीना होने वाला है, कोई बारिश नहीं हो रही है, अगर 10-12 दिन और बारिश ना हो तो हमारे प्लांट सूखने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो बागवान भाइयों इस टाइम यही कोशिश कीजिए कि जहाँ पे भी आपको लगता है कि नहीं यहाँ पे मेरा इस ज़मीन में सूखा पड़ रहा है और प्लांट मरने के चांसेस है, तो वहाँ पे आप इस तरह पानी दे सकते हो। तो आप देख सकते हो बागवान भाइयों, जितनी भी मेरी प्रैक्टिस है, मैं सारी हर छोटी छोटी प्रैक्टिस आपसे शेयर करता हूँ। तो अब मिलते हैं बागवान भाइयों अगली वीडियो में। जो भी मैं अपने ऑर्चर्ड में जो भी चीज़ करता हूँ, वो सारी ही आप लोगों से वीडियो के माध्यम से शेयर करता हूँ, ताकि मेरी यही कोशिश रहती है कि हर बागवान भाई तक मेरी जो भी प्रैक्टिस है वो पहुँच सके।